हेलो एवरीवन, मैं हूं तौसीफ़ और आज की इस वीडियो में हम एबीएस के बारे में बात करेंगे और इसके बत्ती को भी हटाएंगे क्लस्टर मीटर से। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम इस गाड़ी में अपना एडेप्टर को लगा लेते हैं। तो मैंने एडेप्टर को गाड़ी में एकदम अच्छे से लगा दिया, ठीक है। तो अब हम जाते हैं डायरेक्ट अपने टैब के ऊपर और फिर सबसे पहले तो हम इसमें यूनिट नंबर डाल देते हैं, जो व्हीकल का गाड़ी नंबर है उसको हम इस पर डाल देते हैं। हमारे बहुत से भाई पूछ रहे थे कि भाई एबीएस का बत्ती क्यों जलता है और इसे कैसे हटाया जाए। तो आज सारे डाउट्स क्लियर होंगे, वीडियो में बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो कर लें। तो सबसे पहले तो हम गाड़ी का यूनिट नंबर डाल के कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही हमने कंटिन्यू पे क्लिक किया तो अदर मैन्युफैक्चर पे क्लिक कर देते हैं, क्योंकि ये कमिंस है, और सम रेस्ट्रिक्टेड एक्सेस इस पर क्लिक कर देते हैं। और ये थ्री स्टेप में जो आप तीर का निशान देख रहे हैं, थ्री स्टेप में पूरे व्हीकल का डाटा ये अपने एंड्रॉयड में ले लेगा, जो हमारा टैब है इसमें आ जाएगा पूरे व्हीकल का डाटा, वो भी थ्री स्टेप में। और अभी भी आप देख पा रहे होंगे कि एबीएस की बत्ती गाड़ी में कंटिन्यूस ब्लिंक है, ठीक है। और अभी डाटा ले रही है मेरी टैब, ठीक है। तो आज आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे एबीएस से रिलेटेड और इस बत्ती को भी ख़त्म करेंगे। तो हमारा हंड्रेड परसेंट हो गया है, ठीक है। तो अब इसमें आ गया है कि आपको क्या चीज़ स्कैन करना है, इंजन स्कैन करना है या फिर अदर को स्कैन करना है। तो स्कैन डिस्प्ले अदर इक्विपमेंट, तो हमारी इस व्हीकल में जो भी इक्विपमेंट है उसका अब यहाँ पर लिस्ट खोल के आ जाएगा। Exhaust engine, brake system controller, और अगर आपका क्लस्टर मीटर से कोई रिलेटेड फोल्ड है तो वो भी इस पर आ जाएगा, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, तो हमें तो चाहिए एबीएस ब्रेक का, तो एबीएस ब्रेक पे हम क्लिक कर देते हैं। और अब जैसे ही एबीएस ब्रेक पे क्लिक किए तो हम फॉल कोड पे देख लेते हैं क्या दिक्कत है गाड़ी में। तो फॉल कोड आप देख पा रहे होंगे कि vehicle wheel sensor ABS axle one right side, तो फ्रंट साइड का जो एबीएस एक्सल है उसका कोड है, लेकिन ये इनएक्टिव फॉर्म में है और दोनों इनएक्टिव फॉर्म में है। तो अब हम इसको क्लियर कर देते हैं। की स्विच ऑफ कंप्लीट, और फिर इसको हम ओके करते हैं।
उसके बाद थर्टी सेकेंड का वेट कर लेते हैं। थर्टी सेकेंड में ये इस एबीएस मॉड्यूल का जो भी कोड है उसको ये इरेज कर देगा। अब जैसे ही ये इरेज कर देगा तो एबीएस मॉड्यूल में हमारा जो भी फॉल्ट है वो इन ज़ीरो फॉल्ट में आ जाएगा और इनएक्टिव फॉल्ट हमारा एबीएस मॉड्यूल से ख़त्म हो जाएगा। तो हमारा परसेंटेज डाउन हो रहा है। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। इग्निशन की स्विच ऑन। तो अब थोड़ी ही देर में हमारा जितना भी डीटीसी है वो क्लियर हो चुका है। Fault clear successfully, no fault detected. अब एबीएस मॉड्यूल में कोई भी फॉल्ट नहीं रहा और अब भी हमारा एबीएस बत्ती जल रहा है तो इग्निशन को हम कर देते हैं ऑफ। अब थोड़ी ही देर में हम अब इसके कुछ सेकेंड वेट करके इसके इग्निशन को करते हैं हम ऑन अगेन। अब जैसे ही हमने इग्निशन को ऑन किया, एबीएस की बत्ती हमारी गायब है। तो अब हम इस कर लेते हैं इस व्हीकल को स्टार्ट। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम गाड़ी का न्यूट्रल को देख लेते हैं और इस व्हीकल को कर लेते हैं स्टार्ट। तो हमारी व्हीकल स्टार्ट हो चुकी है और थोड़ा हम रेस ले लेते हैं गाड़ी में। तो देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि हमारी क्लस्टर मीटर में एक भी बत्ती नहीं है, जितना भी बत्ती है टोटल ख़त्म। ठीक है, तो यही था फ्रेंड्स कि एबीएस मॉड्यूल को भी स्कैन कर सकते हैं और इसके भी डीटीसी को क्लियर कर सकते हैं। अगर आपका एबीएस मॉड्यूल में कोई फॉल्ट है तो आपका गाड़ी में टेन परसेंट का जो है वो।